हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। इस डिज़ाइन को आप Gents/Ladies और बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को आप सिंगल कलर, डबल कलर या मल्टी कलर किसी भी तरह से बना सकती हैं। सभी तरह से ये डिज़ाइन बहुत ही प्यारा लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको छः के मल्टीपल फंदे लेकर दो फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। छः के मल्टीपल देखिए, आप इसमें छः फंदे गिन लीजिए, फिर से छः, फिर से छः, फिर से छः, बार बार छः छः फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके दो ही फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है, चार सिलाइयों का डिज़ाइन है और आठ सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। इन्हीं आठ आठ सिलाइयों में इसमें आप जितने चाहो उतने कलर लगा सकती हैं। सिंगल कलर से बनाना चाहो तो सिंगल कलर में भी ये बहुत ही सुंदर लगता है। तो चलिए अब इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही सिलाई मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं बत्तीस फंदे, छः के मल्टीपल करके और दो फंदे एक्स्ट्रा। अब यहाँ से डिज़ाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है। तो देखिए पहला फंदा इसका एस स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब देखिए हमें यहाँ पर एक फंदे के तीन फंदे बनाने हैं। तो इस फंदे को पहले हम इस तरह से सीधा बनाएँगे और फंदे को हल्का सा लूज रखेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और इसी फंदे को हम फिर से सीधा बना देंगे और इसे सिलाई से उतार देंगे। तो देखिए बीच में एक जाली आ गई, दो फंदे हो गए। इन फंदों को हल्का सा लूज रखिए। अब ऐसे ही इस एक फंदे के भी हम तीन फंदे बनाएँगे। तो इस फंदे को इस तरह से पहले सीधा बनाएँगे, फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, इसे लूज बुनना है और धागा अपनी तरफ करके फिर से फंदे को हम सीधा बना देंगे। तो एक फंदे के तीन हो गए। अब हम दो फंदे सीधे बनाएँगे, एक और ये दो। अब देखिए एस स्टिच के बाद ये हमने डिजाइन बनाया है, दो सीधे, एक फंदे के तीन बनाए, फिर एक फंदे के तीन बनाए, फिर से दो फंदे सीधे। अब इसी डिजाइन को हम बार बार रिपीट करते जाएँगे। तो देखिए दो फंदे सीधे, एक और ये दो। इस तरह से हमारे यहाँ पर टोटल बीच में चार फंदे आएँगे, क्योंकि दो इधर वाले डिजाइन के हैं और दो इधर वाले डिजाइन के। अब हम यहाँ एक फंदे के तीन बनाएँगे। देखिए, एक बार इस फंदे को सीधा बुन लेंगे और लूज रखेंगे। इस तरह से भी धागा लपेट सकती हैं और धागा अपनी तरफ करके भी इस फंदे को सीधा बना सकती हैं। दोनों ही तरह से यहाँ एक के तीन फंदे बनेंगे। फिर से एक के तीन बनाएँगे। इस फंदे को सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से फंदे को सीधा बुनेंगे और इसे लूज रखेंगे और उतार देंगे। अब देखिए हमें यहाँ चार फंदे सीधे बुनने हैं, दो इधर वाले डिजाइन के, दो नेक्स्ट वाले डिजाइन के। एक, दो, तीन और ये चार। फिर से हम एक फंदे के तीन बनाएँगे। एक बार फंदे को सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, इसी फंदे को हम फिर से सीधा बुन देंगे। फिर एक के तीन बनाएँगे। देखिए एक हो गया, धागा अपनी तरफ, इसको हम फिर से सीधा बुनेंगे तो हमारे यहाँ एक के तीन हो गए। फिर चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर एक फंदे के तीन बनाएँगे। देखिए एक हो गया, धागा अपनी तरफ करेंगे और फिर से फंदे को सीधा बुनेंगे। तो ये देखिएगा, ये आपने लूज रखने हैं। फिर से एक फंदे के तीन बनाएँगे। एक हो गया, धागा अपनी तरफ, फंदे को फिर से सीधा बुनेंगे तो तीन हो गए। अब हम चार फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब हमें फिर से एक फंदे के तीन बनाने हैं। एक, धागा अपनी तरफ किया और फंदे को सीधा बुना तो तीन हो गए और इनको लूज रखिएगा। एक बार बुना, धागा अपनी तरफ, फिर से फंदे को सीधा बुनेंगे तो ये हमारे तीन हो गए। लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे। दो फंदे आप इसमें से सीधे बनाइए और स्टिच को उल्टा बुन लेंगे। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइएगा इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। जब आप इसे डबल कलर या मल्टी कलर में बनाएँगी तो धागे को साथ के साथ ऊपर जरूर करते जाइएगा। उल्टी साइड की सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा। एक, दो और ये तीन फंदे स्टार्टिंग में उल्टे बुनने के बाद ये जो हमने एक फंदे से तीन फंदे बनाए इसको हम स्लिप करेंगे। इन तीनों को आपने इस तरह से एक साथ सिलाई पर लेना है। टाइट हो जाए तो इनको लूज कर लीजिए क्योंकि नीचे धागा चला जाता है। तीनों को ऐसे स्लिप करेंगे। फिर से जो एक के तीन बनाए इसे भी स्लिप करेंगे।
अब ये दो फंदे से हमारे छह फंदे बन चुके हैं, क्योंकि एक के तीन और एक के तीन। इनको हम ऐसे स्लिप कर देंगे, इनको बुनेंगे नहीं। अब इस धागे को हम यहाँ से थोड़ा सा लूज छोड़ देंगे और नेक्स्ट वाले चार फंदे उल्टे बनाएंगे। ये आपने ध्यान में रखना है, ये जो धागा यहाँ से यहाँ तक जा रहा है ये लूज होना चाहिए, नहीं तो ये डिजाइन खिला हुआ नहीं बनेगा, सुकड़ जाएगा। फिर से ये जो हमने एक से तीन, एक से तीन बनाए हैं, इन फंदों को हम स्लिप करेंगे। देखिए इन तीनों को स्लिप कर दिया, फिर इन तीनों को एक साथ लेंगे और ऐसे स्लिप कर देंगे। फिर से हम चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार। अब ये एक के तीन किए हुए हैं, इन फंदों को हम ऐसे स्लिप करेंगे। फिर से जो एक से तीन बनाए हुए हैं इनको हम स्लिप करेंगे। फिर चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से एक से जो तीन बनाए इनको एक साथ लेंगे और उतार लेंगे। फिर इन तीनों फंदों को एक साथ लेंगे और उतार देंगे। फिर चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से ये जो हमने एक फंदे के तीन फंदे बनाए इनको ऐसे उतार देंगे, इनको बुनना नहीं है, ऐसे ही आपने उतार लेना है, यानी स्लिप कर देना है। लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा ही बुन दीजिए। तो दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। तीसरी सिलाई है और सीधी साइड है। तीसरी सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए कि कैसे बुनेंगे। एक फंदे को इस तरह से उतारिए या उल्टा बनाइए। धागे को हम पीछे की तरफ करेंगे। ये जो दो फंदे सीधे इनको छोड़ देंगे। ये जो एक से हमने तीन बनाए, इन तीनों में एक साथ ऐसे सिलाई डाल लेंगे। इन दो को उतारेंगे, बैक साइड की सिलाई पर ऐसे हम पहले डाल देंगे। अब ये तीन फंदे हम आगे कर देंगे इस तरीके से, और तीनों में आगे की तरफ से ऐसे सिलाई लेंगे और इन तीन का हम एक फंदा बना देंगे। ये ध्यान से बुनिएगा, तीनों फंदे का एक साथ एक फंदा बनना चाहिए। अब ये जो हमारे दो फंदे आगे आए हैं इन दोनों को हम सीधा बुनेंगे। देखिए एक और ये दो। अब हमें ये वाले दो फंदे इसके बीच में लाने हैं, तो पीछे की साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे। जो एक से तीन बनाए हैं इनको उतार के फ्रंट वाली सिलाई पर डाल देंगे। इन दोनों को बीच में करेंगे और इनको हम यहाँ सीधा बना देंगे। तो बीच में देखिए चार फंदे इकट्ठे सीधे आ गए। अब ये जो एक से तीन बनाए हुए हैं ये तीनों अगर आपके थोड़े से टाइट हो जाएं तो इनको हल्का सा लूज कीजिए। फिर बैक साइड से तीनों फंदे में एक साथ सिलाई डाल के तीन का एक फंदा बना दीजिएगा।
अब हमें यही छः फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करना है। तो देखिए इन दो फंदों को छोड़कर ये जो हमने एक फंदे से तीन बनाए, इसमें सिलाई डाल लेंगे। इन दो को उतार के बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। ये जो एक से तीन किए, इनको हम इसके आगे करेंगे और आगे की साइड से तीनों फंदे में एक साथ सिलाई डाल लेंगे और तीन का एक फंदा बुन देंगे। इन दोनों फंदों को भी अब सीधा बनाएंगे। अब यहाँ से फंदे ट्विस्ट करने हैं, तो ये जो इकट्ठे तीन हैं इनको छोड़ देना है। बैक साइड से दो फंदे लेंगे, इकट्ठे वाले तीन फंदों को उतार के फ्रंट वाली सिलाई पर डाल देंगे। इन दो फंदों को बीच में लाकर पहले सीधा बुनेंगे, एक और ये दो। अब ये जो तीन हैं टाइट हो जाएं तो लूज कर लीजिए और फिर बैक साइड से तीन फंदे का एक फंदा बना दीजिए। इस डिजाइन में ऊन थोड़ी सी ज़्यादा लगती है, तो आप अपने प्रोजेक्ट के अनुसार पहले से ही थोड़ी सी ऊन ज़्यादा लेके रखिएगा। अब हमें फिर से डिजाइन को रिपीट करना है। ये दो फंदे छोड़ देंगे, इन तीन फंदों में सिलाई डालेंगे, इन दो को उतार के बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे और इनको लाएंगे और इन दो के आगे ऐसे डाल देंगे। और फिर ये जो तीन फंदे हैं इनमें आगे की साइड से सिलाई डालेंगे और इन तीन फंदे का यहाँ एक फंदा इस तरह से बना देंगे। फिर ये दो फंदे भी सीधे, एक और ये दो। अब इन फंदों को ट्विस्ट करेंगे, इन तीन को छोड़ के बैक साइड से दो फंदे लेंगे, इन तीन को उतार कर फ्रंट वाली सिलाई पर लेंगे। इन्हें हमें बीच में लाकर अब सीधा बना देना है। इन तीनों फंदे में अब हम बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे और तीन का यहाँ एक फंदा बना देंगे। आपके जितने भी फंदे हों यही छः छः फंदे का डिजाइन बनाते हुए इस सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से तीन सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई है। चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है। इस धागे को हम साथ के साथ ऊपर लेंगे और चौथी सिलाई को उल्टी साइड से पूरा उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर देंगे। तो आप भी इसी तरह से उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनते हुए इस सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। जैसे हमने ये चार सिलाइयाँ बनाई ऐसे ही हमें चार सिलाइयाँ और बुननी हैं। सिर्फ जो हमने एक फंदे के तीन फंदे बनाए उनकी जगह चेंज हो जाएगी। तो पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देख लीजिए कि कैसे कंप्लीट करना है। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, धागे को पीछे करेंगे और ये वाला जो एक फंदा है इसके हम तीन बनाएँगे। तो एक बार इसे सीधा बुन देंगे, धागे को अपनी तरफ लाएँगे और इसी फंदे को फिर से हम सीधा बुनेंगे। तो एक से तीन हो गए। अब हम चार फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब यहाँ एक फंदे के तीन बनाएँगे, फिर इस एक फंदे के तीन बनाएँगे। ये देखिए दो फंदे आपको इस तरह से जुड़े हुए नजर आएँगे। इन दो फंदों पर एक के तीन, एक के तीन बनेंगे। तो देखिए एक बार इसे सीधा बुनेंगे और फंदे को आप लूज रखिएगा, तभी आपका ये डिजाइन अच्छा बनेगा। धागा अपनी तरफ कीजिए, फिर से इस फंदे को सीधा बनाइए, फिर एक फंदे के तीन बनाएँगे, एक बार फंदे को सीधा बुन लेंगे, धागा अपनी तरफ और फिर से फंदे को सीधा बना देंगे। ये स्टार्टिंग के देखिए एक फंदा स्टिच, ये एक के तीन बनाए, इन्हें हम छोड़ देंगे। चार सीधे बनाए, एक के तीन, एक के तीन। यही डिजाइन आपने बार बार रिपीट करना है। चार फंदे अब हम ये सीधे बुनेंगे, उसके बाद हम एक फंदे के तीन बनाएँगे। एक धागा अपनी तरफ किया, फिर से फंदे को सीधा बुना, फिर एक के तीन बनाएँगे, ये देख लीजिएगा इस तरह से। फिर हम चार फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से एक के तीन, एक बार सीधा धागा अपनी तरफ, फिर से फंदे को बुन देंगे। ऐसे ही फिर से हम एक फंदे के तीन बनाएँगे, फिर चार फंदे हम सीधे बुनेंगे। पूरी सिलाई में आपने ऐसे ही बुनते हुए जाना है, एक फंदे के तीन, एक फंदे के तीन और फिर हमारे चार फंदे सीधे आ जाएँगे। और जब आप लास्ट में आएँगी तो आपके देखिएगा ये दो फंदे होंगे, इस एक के तीन बुन दीजिए और जो लास्ट का स्टिच है इसे आपका मन करे सीधा बनाइए, आपका मन करे उल्टा बनाइए। मैं हमेशा ही उल्टा बना कर लेती हूँ। पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई है और उल्टी साइड है। छठी सिलाई पर देखिए जो बनाए हुए फंदे हैं उनको हम इस तरह से उल्टा बुनेंगे, लेकिन जो एक के तीन बनाए हैं उनको हम स्लिप करेंगे। तो ये देखिए एक फंदा स्टिच बुनने के बाद ये एक के तीन बनाए हुए हैं, इन तीनों को हम ऐसे स्लिप करेंगे। फिर हम देखिए इस धागे को थोड़ा सा लूज छोड़ेंगे और चार फंदे उल्टे बुनेंगे। ये चार फंदे उल्टे बुनने के बाद एक फंदे के जो हमने तीन बनाए, इनको हम इस तरह से स्लिप करेंगे। फिर से जो एक से चार फंदे बुने हुए हैं, सॉरी तीन बुने हुए हैं, इनको हम स्लिप करेंगे। पूरी सिलाई में आपने ऐसे ही करना, जो एक के तीन, एक के तीन बनाए उनको आपने स्लिप करना है, बाकी चार फंदे जो हैं उनको उल्टा बुनते जाना है। बस ये धागा आप लूज छोड़ दीजिए जिससे ये डिजाइन उभरा हुआ बनेगा। तो मैं इस सिलाई को कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, छठी सिलाई को उल्टी साइड से मैंने कंप्लीट कर दिया है। अब आज ये इसकी सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर, सातवीं सिलाई पर देखिए अब हमारी जो है इस डिजाइन की डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। पहले ये तीन फंदे इधर गए थे, लेकिन अब ये जो हमने एक के तीन बनाए ये इधर की तरफ जाएंगे। तो पहले फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे, धागे को पीछे की तरफ करेंगे, ये जो एक के तीन बनाए हुए हैं इनको छोड़ देंगे और बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे। इन तीनों को उतारेंगे और फ्रंट वाली सिलाई पर डाल देंगे। इनको पीछे से लाएंगे और इनके आगे कर देंगे। अब देखिए पहले ये दो फंदे हम इस तरह से सीधे बना देंगे। अब ये जो तीन हैं इनमें हम बैक साइड से सिलाई डालेंगे। टाइट लगे तो हल्का सा लूज इनको ज़रूर कर लीजिए ताकि तीन का एक फंदा बनाने में आपको आसानी हो जाए। तो इन तीनों फंदे में एक साथ सिलाई डालेंगे और बैक साइड से तीन का एक फंदा बना देंगे। अब देखिए हमें ये वाले फंदे यहाँ पर लाने हैं, ये वाले फंदे इनके बीच में। तो इन दोनों को छोड़ेंगे, ये जो एक से तीन बनाए इनमें आगे से सिलाई डाल लेंगे और इन दो फंदों को अब हम उतार लेंगे। ये देखिए इनको ऐसे लेंगे, इनको उतारेंगे और बैक साइड से सिलाई पर हम पहले डाल देंगे। और अब देखिए ये जो हमारे एक से तीन किए हुए हैं इनको हम यहाँ पर डाल देंगे और इन तीन फंदे में अब हम आगे की साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का यहाँ एक फंदा बना देंगे। अब ये दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब देखिए इन जो एक के तीन के इनको छोड़ देंगे, बैक साइड से दो फंदे लेंगे, इनको उतार के यहाँ आगे कर देंगे। इन दोनों को बीच में करेंगे और सीधा बुनेंगे, एक और ये दो। अब ये जो एक से तीन बनाए इनमें बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। फिर से हमें इसी डिजाइन को रिपीट करना है। देखिए ये स्टार्टिंग के आप फंदे छोड़कर देखेंगे तो ये छह फंदे का डिजाइन है। अब इसी को बार बार रिपीट करना है। इन दो को छोड़ देंगे, इन तीन में एक साथ सिलाई डाल लेंगे, दो को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर ऐसे डाल देंगे। इसको यहाँ कर देंगे और इनमें हम आगे की साइड से सिलाई डाल लेंगे और तीन का एक फंदा बना देंगे। अब ये दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब इन तीन को छोड़ के बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डाल लेंगे, इन तीन को उतार के यहाँ ले आएँगे। इन दो को ऐसे बीच में करेंगे और सीधा बुन देंगे। ये जो तीन फंदे हैं, इनमें हम ऐसे हल्का सा लूज करके बैक साइड से तीन फंदे का एक फंदा बना देंगे। बस ऐसे ही फंदों को ट्विस्ट करते हुए इस पूरी सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से करते हुए सात सिलाइयाँ इस डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब इस डिजाइन को अगर आप सिंगल कलर में बनाना चाहती हैं तो आठवीं सिलाई इसी कलर से पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए। लेकिन अगर आप इस डिजाइन को डबल कलर में, मल्टी कलर में बनाना चाहती हैं तो इस डिजाइन की सात सिलाइयाँ कंप्लीट होने के बाद आठवीं सिलाई पर हमें कलर चेंज करना है। तो आठवीं सिलाई पर आप अपना कोई भी सेकंड कलर जॉइंट कीजिए और उससे आठवीं सिलाई को पूरा उल्टा उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर देना है। अगर सिंगल कलर से बनाएंगे तो उसी धागे से हो जाएगा, डबल कलर या मल्टी कलर में बनाएंगे तो आठवीं सिलाई पर हमारा कलर चेंज होगा। तो उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनते हुए आठवीं सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आठ सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। अब इन्हीं आठ आठ सिलाइयों को जब आप बार बार रिपीट करेंगी तो इस तरह से बहुत ही प्यारा सा आपका ये डिजाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग करने के लिए देखिए यहाँ से पहला फंदा स्टिच है, दो फंदे सीधे बनाएंगे, फिर एक के तीन, एक के तीन, फिर चार फंदे सीधे, फिर एक के तीन, फिर एक के तीन, फिर चार फंदे सीधे, फिर वही एक के तीन और एक के तीन। इस तरह से करते हुए इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.